Next question, NEET में आपसे चार बार पूछा जा चुका है सवाल। क्वेश्चन ये है कि a block of mass capital M is pulled along a horizontal frictionless surface by a rope of mass small m. If a force P is applied at the free end of the rope, the force, हमें ये बताना है, the force exerted by the rope on the block वो क्या होएगा। और हमारे ऑप्शन है P या फिर P capital M by M plus M या फिर P small m divide by M plus M या फिर P M divided by M minus M। Alright, तो सिचुएशन ऐसी है कि ये आपका ब्लॉक है जिसका मास हम m1 कह लेते हैं, ये दूसरी रस्सी है जिसका मास हम m2 कह लेते हैं, और इसको आप P force यहाँ पे लगा रहे हैं। सवाल ये है कि यहाँ पे टेंशन क्या होएगी या फिर इस रोप ने इस ब्लॉक के ऊपर कितना force लगाया है। सवाल ये है, अगर हम यहाँ पे नोटिस करेंगे ये पूरा ब्लॉक आपका एक ही एक्सेलेरेशन से जा रहा है, तो इसको हम एक सिस्टम मान सकते हैं और उस बेसिस पे हम ये कह सकते हैं कि पूरे सिस्टम का एक्सेलेरेशन जो है वो सेम होएगा और उस एक्सेलेरेशन को हम कह सकते हैं force divided by total mass M one plus M two. ये आपका एक्सेलेरेशन आ गया। नाउ यहाँ पे अगर आप टेंशन की बात कर रहे हैं तो मैं हमेशा अपनी क्लासेस में यहाँ पे ऐसे कहता हूँ कि यहाँ पे अगर आपको टेंशन निकालनी है तो यहाँ पे एक अदृश्य मानव की कल्पना करें जिसका काम, जिसका नाम टेंशन है और जिसका काम इस वाले ब्लॉक को ए एक्सेलेरेशन से लेके जाना है। तो बहुत ही आसान पार्ट है। तो इस वाले केस में हम ये कह सकते हैं कि यहाँ जो टेंशन टी होएगी that will be equal to M one A. अगर ऐसा करेंगे तो थोड़ा जल्दी आंसर आया था और बेटर हमें फील होता है। सो एम वन ए की वैल्यू रख देंगे, so this will be P M one divided by M one plus M two. Now M one हमने इस वाले टर्म को बोला है जिसमें हमारे सवाल में इसको कैपिटल एम दिया हुआ है। सो अपने क्वेश्चन के बेसिस पे आंसर हो जाएगा P capital M divided by M plus M. So इसके बेसिस पे हम कह सकते हैं कि option number C would be the correct choice.